जलवायू परिवर्तन के प्रती जागरुकता बढ़ाने के लिए प्रधान मंत्रे नरिंद्र मोधी के अभियान एक पीन मा के नाम का पोस्टर संदेश लेकर यॉरप की सबसे उची चोटी, माउंट एलबरोस परवधिवर्देश के सागर जिले की पूर्व विधायक और पर परवता रोही पारुल साहु पहुचे और पूरी दुनिया को क्लाइमेट चेंज के दुश परिणामों से बचने का संदेश दिया। हसे का भियान में आठ सदस्य दल शामिल रहा। आठ अगस्त को केंद्रे क्रिश्य मंतर शिवरा सिंग चोहन ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की एक पीड मा के नाम अभियान का पोस्टर परवता रोही दल की पारुल साहु को सौपा। इसे लेकर निकली पारुल और पूरी टीम ने 17 अगस्त को अलबरुस चोटी पर संदेश पहुचाया और देश का नाम रौशन किया। 14,510 फीट उची एलबरुस चोटी पर 16 अगस्त की रात से चड़ना शुरू किया था। परवतारोही पारुल साहु ने बताया कि पिछले दो दर्शकों से देश दुनिया की कई चोटीयों पर पहुची हैं। लेकिन योरोप के इस चोटी पर पहुचना एक अलग अनुभ हो था। योरोप की सबसे सर्द और बर्फीली चोटी परतापमान माइनस 10 डेगरी सेलसेस रहता है। हवा की रफदार 40 किलोमेटर प्रतिघंटा थी। इसमें हम लोगों ने धीरे धीरे चड़ना शुरू किया। चारुतरफ बर्फ की चादर ही दिखती रही। टीम के सद धायक पारूल साहू ने बताया कि प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी ने जलबायू परिबर्तन के संबंध में जो पहल शुरू की है इसको गंफेटा से हर एक वैक्ती को समझना बहुत जरूरी है। यदि कलाइमेट चेंज के ब्दोस्ट प्रभावों को आज से रोकना चाहिए। यह अभियान पूरे दुनिया का हर एक वैक्ती अपनाएं तो हर वर्ष नौ अरब विरिक्ष लगेंगे। इससे हमारी प्रकृति को जलबायू परिवर्तन से हो रहे दुश प्रभावों का सामना करने में मदद मिलेगी। तिली रोड सागर